आप क्या बनने वाले हैं आगे हम डॉक्टर बनके समाज का सिवा करेंगे नमस्कार आप देख रहे हैं चंचल धमाल नियोज अभी यहाँ पे इतने भी बच्ची लोग देख रहे हैं आपका यह जागरुकता दौर के लिए मन्दार आये हुए थे और इनमें से कुछ लर्की फष्ट हुई है और किसी को पराइज भी मिल चुका है और यह लोग कहां से आये हैं और क्या नाम है सबसे पहले हम इनके पास जाते हैं और आपका यह गुरूप का नाम क्या है महरसी दयानन सरसुति आपके गले में जो यह मेडल लटका हुआ है यह क्या चीजिते हैं यहां पर देख रहे हैं यह दोर में जीते हुए हैं और यह जोए कि फर्स्ट आये हैं किस्क्रोवट्र का दौब देश कहले हैं इस किमेख रहे हो कितने साल से कितने साल के बच्चे और बच्चीं इसमें भाग लिया थे स्कों तो उसको इस्रोड़नुट लब फोसला से जो नीचा था जुसका सोला से ऊपर थी उसको तरस किल मिटर जो इसने नीचा थी वह पांच अफ सॉला से जो नीच्ट किल बत्ची बहुत सारे बत्ची थे इस में 10 ही सवें हुए है रहे हैं हम फ़र आए हैं underwater कि एक ग्रूप में जो एकी 10 को सेलेक्ट किया जाता है जिसमें आफ हस्ट आए तो फस्ट रैंक आने वाले बच्ची और बच्ची और बच्ची को क्या-क्या प्राइच दिया दा मेडल मिला है और जो बच्ची जो की फर्स्ट आते हैं उसको जो की पहुंच जार रूपिया का प्रुस्कार दिया जाता है उसको एक गोल्ड मेडल दिया जाता है और उसे की एक टीक्सट दिआ जाता है कि अब जो प्र दिलंगा एक उपा दॉसको 12 यहां रूपिया मिला और मेडल मिला है और सेकेंड सकेंड को किया जो सकेंड होता हैकी प्रविस्रत आहरा है. अच्छा आप लोग सराप नसां मुक्त अभियान को के लिए यहां पर आए वे थें और जागरुकता दौर में आप लोग भाग लिए तो नसां मुक्त करने के लिए आप लोग क्या करें अब का नाम क्या हुआ अब कितने किलोमीटर में भाग लिए थे पांच किलोमीटर में आपका रेंग क्या आया है एज ले राया है दसमा रेंग का है तो अगले बार आप फर्स्ट रेंग आयेंगे करेंगे सराब मुक्त बिहार बनने के लिए अब क्या कीजिएगा अपने समाज में अपने सब्सक्राइब करेंगे हमारा गुरूप चल चलते आ रहा है और हम लोग बहुत सीज़ों पर काम भी कर चुके बाल विखाफ पर रोपने पर काम कर चुके हैं और यह बाल तसरी हो और यह बहुत सारे योजनावे बाल अदिकार पर हम लोग का उद्यूद से इसको बहुत पर काम कर रहे हैं हम लोग यह सब्सक्राइब करना और यह समय प्विएर हम लोग मतलब अपने पंचैट में सभी जगह घूम उमकर इसका पूरा मतलब परसा- बहुत हर तक कम हो चुका है यह सो आपका रैंक इस बार क्या आए अच्छा बिहार नसां मुक्त बिहार बनाने के लिए आप किस परकार से अपने समाज को जागरूप करें तो यहां जो आए आप जागरूपता दौर में इससे आपको क्या उदेश को मिलता है नसे में दूत आदमी जो कि दिन में पास सुरुपए जो कमाता है 200-300 वो ऐसे ही सराब में खतम कर देता है उसके पड़िवाड बच्चे उनको सही से सिछा नहीं मिल पाता है उनकी पत्नी जो की मतलब अभी कुछ ऐसे इस्तिती नसा के वज़ा से हो गया जो कि सरक पे आ चुके हैं तो हम लोग चाहते हैं कि ऐसा अगर बीहार बनने के लिए क्लूए क्याएं और जी cannasarol नुरुंक बपर बनने के लिए किसे वेसे इसके लिए आप उदेश क्या Shower चाहांगे पूरे समाज को और किस परकार से इसको आप रोखने का प्रियास है अभी तो घर घर में जाके इस सब रोक कर रहे हैं इस सब बोल रहे हैं कि बच्चों को सिछा दिजिए यह सब से कुछ होता नहीं है और जिंदगी बरबाद हो जाता है और यही उम्र होता है लोगों को आगे बढ़ने का और बिगरने का भी तो इसी उम्र में आप लोग जा करके घर घर जो एकि सभी को सिछा देंगे सभी को जागरूख करेंगे कि जो एकि नसा नहीं करना तो आप लोग अब जो यहां से जाएंगे तो पूरे समाज में यह चीज को जनकारी देंगे और सब को जागरूख करेंगी कि ऐसे से करना चाहिए ऐसे हमारा समास आगे बढ़ने तो यहां पर देख रहे हैं सारे बच्ची लोग बैठे हुए हैं और यह जो एकि जागरूखता दौर को ले करके यहां मंदार आए हुए थे और इनमें से एक बच्ची फर्स्ट वील आई है और यह जो एकि नसां मुक्त बिहार बनाने के लिए यह जो एकि पूरे समाज क पूरें और यहां पर देख रहे हैं यह मेडल इनको प्राप्त हुआ है और इनमें यह फर्स्ट प्राइज है यहां पर लिखा हुआ है नसा मुक्त बिहार जागरुकता मैराथान अस्थान मंदार बौसी और पर्थम ये प्राइज है और रजान जिला पर्शासन बाका लिखा हुआ है ये क्या मिला हुआ टेक्सूट है और ये साटिफिकेट इनको मिला हुआ है और ये ट्रेक्सूट मिला हुआ है ये आप ही को मिला है तो ये ट्रेक्सूट इनको मिला हुआ है और ये जो राइज भी मिला है दिखाएए इसको आप पता रहे हैं आप गिनने आता है ये दिखाएए कितना है कि जोर से बोल बोल के किन जहरे हैं तो देख रहे हैं इस को कि इनको फर्सट प्राइज 55 रुपिया मिला हुआ है एक दो पिंच पार आप शार आर नोघस रहा है यानिकी पौश़ड रुपया इनको फ़र्ट प्राइज मिला हुआ है और एक सिल्ड मिला हुआ है यह साटिफिकेट मिला हुआ है एक मेडल मिला हुआ है और यह लिफापों में बंद इनको पहुंच जार रुपया मिला हुआ है इनको लिफापों में फिर कर दिजे और यह पैसा से आप क्या करन करेंगे और जो भी मतलब क्या जो भी उसमें गया वेनर वगएरा चिप्ताना पूरा उसाब चिप्ताएंगे तो देखिए कहा जाता है छोटी कदम बरी सोच इसी को कहा जाता है यह अभी 15-16 साल की बच्ची है और इनका सोच जो है कि कहीं कहीं वरे हैं और इनको 5,000 रुपिया यह जो कि अपने मेहनत पे यह दौर करके जीते हुएं और यह 5,000 रुपिया अभी से इनका सोच है कि हम अपने समाज को सुधारने में लगाएंगे हम जो काम कर रहे हैं उसको उसमें जो खर्च होगा वो चीज में हम लगाएंगे तो अभी से इस बनना किस पदपे जाना जाते हैं है है जैसे सुधान सुर है वैसे ही आप भी बना चाहते हैं किसी पदपर भी जाकर कर सकते हैं जैसे यूपएसी बढ़़न करके यह सब नहीं बनेंगे आप क्या बनने वाले डॉक्टर बनके समाज का से वा करेंगे भूस वेगर नहीं लेंगे और सरकारी अगर हो जाएगा तो अलग से क्लिनिक चलाएगा ज़्यादा पैसा को ने लिए विश्या को समाज का सेवा करेंगे आप क्या बनने वाले हैं समाज के लिए समाज के लिए सही इमादारी प्रुवक कम करें आप लोग क्या बनने वाला है कि आपका नम क्या है स्वाथिक आप पंस किलोमेटर मुझा लिए ते हाँ क्या हुआ अगले बार आप फर्ष्ट लाके दिखाएंगे हमको आगे क्या बनने वाले क्या बनना चाहिए कैसा डॉक्टर घुस्खोर या इमंदार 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 बनाएंगे पक्का कसम विल्कुल ना है चलिए बच्चे में कहीना कहीं बहुत बरा सोच यह लोग के बच्चे के अंदर हैं और यह जो एकी समाज सेवा के लिए कुछ भी करने के लिए तयार हैं और एसे ही समाज में बच्चे और बच्कियां रहनी चाहिए और सबको जागरू खोना चाहिए देशकों समाज को हमारे बिहार को आगे बढ़ाने के इसको आगे आना चाहिए इसके साथ ज Jugивать अगर यहांसे हमारा पर्यास अच्छा लगा हो तो स सब्सक्राइब करेंगे ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर करेंगे जय हिन जय भारत